हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल स्वातीज रसोई आज मैं तर्बूज का शर्बत बनाने जा रही हूँ गर्मी में ठंडी ठंडी चीजे खाने और पीने का मन होता रहता है ऐसे में तर्बूज का शर्बत बना कर पी सकते है गर्मीओं में तर्बूज का सेवन करना बहुत फैदेमंद होता है इससे ताजगी मिलती है और यह वजन कम करने में भी मदद करता है आप इसे जरूर ट्रै कीजिए रेसिपी देखने के लिए पूरी वीडियो को देखिए आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए अपने फ्रेंड और रिलेटिव में इसे शेर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को प्रेस कीजिए उसके बाद बेल आइकोन को दबा दीजिए जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएंगे तर्भूज का शर्बत बनाने के लिए हमें चाहिए एक केजी तर्भूज जिसे मैंने छिल कर छोटे टुकरों में काट लिया है वन पोर्थ कप चीनी अगर आपको कम मिठा पीना है तो आप चीनी इसकीप कर सकते हैं आदा चमच नीबू कारस आदा चोटा चमच काला नमक या टेस्ट के हिजाब से एक चमच अध्रक जिसे मैंने कदुकर्स कर लिया और आइस क्यूब एक जार लेंगे उसमें तर्भूज रा लेंगे चीनी आइस क्यूब काला नमक लेमन जूस और कदुकस क्या हुआ अध्रक और इसे पीस लेंगे इसे पीस लिया है और इसे इस्टेनर की सहता से हम छान लेंगे जिससे की रेसा तर्भूज का बड़ा टुकरा या बीज जो कुछ भी हो वो निकल जाए जूस चान लिया है यह देखिए कितना अच्छा जूस बना है और यह जो रेसा निकला है इसे हम फेक देंगे अब इसे एक सर्विंग ग्लास में निकाल लेंगे अब इसमें डालेंगे आइस क्यूब इसे अब तर्भूज के टुकरे से सजा देंगे तर्भूज का शर्वत तयार है गर्मी में ठंधक देने वाली तर्भूज के शर्वत को आप बनाईए और यह रेसीपी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैन देने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाईल पर आ जाए थैंक यू